आज हम Arduino के Digital Category में Blink Without Delay इस नाम के Experiment के बारे में जानकरी लेंगे अगर आपने इसके पहले Blink नाम का Experiment किया होगा जो की Arduino का सबसे पहला Experiment है तो यह भी उसी प्रकार का Experiment है केवल इसके लिए जो प्रोग्राम इस्तिमाल किया गया है उसके अंदर फर्क है इस Experiment के सर्किट भी पहले वाले Experiment की तरह ही है इसमें हमने एक LED, एक 220 Ohams का Register और दो Jumper Wires इस्तिमाल किये हैं पहले हम LED को Breadboard के उपर जोड लेंगे LED के लंबे वाले पैर से हम Arduino के Digital Pin No.13 को पीले रंग की Jumper Wire से Connect करेंगे यहां पर हम Register को LED के किसी भी पैर से जोड सकते हैं मैंने यहां पर LED के छोटे वाले पैर से Register को जोडा है Register के दूसरे छोड पर मैंने पीले रंग की Wire जोडी है जो Ground Pin को जाती है Arduino के Board पर Digital Pin No.13 के बगल में Ground के लिए भी एक पोर्ट है इस तरह से Connection करने के बाद Arduino के Board को Computer के USB पोर्ट से USB केबल से Connect करेंगे फिर उसके बाद हम Example Program open करेंगे इसके लिए File, Examples, Digital, Blink Without Delay यह Program open कीजिए और फिर उसे Upload कीजिए Upload पूरा होने पर आपको LED एक सेकेंड के डिले से जलती बुचती हुई दिखाई देगी इसका जो Program है उसे समझने में आसानी हो इसलिए मैंने उसका एक संक्षिप्त संसकरण बनाया है जो आप इस समय स्क्रीन पर देख सकते हो और साथ ही यह Program किस प्रकार काम करता है इसे समझाने के लिए मेरे ब्लॉग पर एक आर्टिकल भी लिखा है इस वीडियो के उपरी और दाएं कोने में Mouse Pointer ले जाने पर एक Card open होगा उस पर क्लिक करने पर वह ब्लॉग आर्टिकल open होगा आप चाहो तो उसे वहाँ पर पढ़ सकते हो और साथ ही एक लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रीप्शन बॉक्स में भी दिया गया है Blink प्रोग्राम में हमने Delay function का इस्तिमाल किया था Delay function का इस्तिमाल करने पर Arduino के board से LD को जाने वाली जो supply है वह उतने समय के लिए रुक जाती है जैसे अगर हमने Delay 1000 लिखा तो 1000 millisecond याने एक सेकंड तक LD को जाने वाली बीजली की supply रुक जाती है Delay की value को कम या ज़्यादा करके इसका blink rate हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर Arduino के board पर एक से ज़्यादा components है और उन components को भी आप programming की सहयता से control कर रहे हो तो जब Delay function रन करेगा तो वो सारे components को जाने वाला supply रोग देगा तो इससे हमारे experiment में दिक्कतें आ सकती है इसलिए दूसरे components के supply को effect किये बिना LED को अगर आपको blink करना हो तो इसके लिए millies नाम का एक built-in function है उसका इस्तिमाल इस program में किया गया है जब हम millies function का इस्तिमाल करते हैं तो यह function जब से Arduino का board को power supply मिलता है तब से लेकर वह समय गिनना शुरू करता है और इसके बारे में ऐसे कहा गया है कि यह 50 दिन तक लगातार समय गिनता रहता है तो इसे एक digital timer की तरह हम इस्तिमाल कर सकते हैं millies function का जो output है वह हम एक variable में store कर सकते हैं और हमको जो pause देना है उसे हम एक constant की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं तो इस program के अंदर एक constant है जो की हमारा expected delay होगा और यहां पर एक variable में हम zero store करेंगे और दूसरे variable में millies function का जो current value है वह store करेंगे और हम इन दोनों variables को compare करेंगे जैसे current value minus previous value is equal to 1000 तो इस तरह से compare करके जब current value 1000 हो जाएगी उस समय हम led का जो state है उसे change करेंगे तो अगर वह on है तो उसे off करेंगे या फिर off है तो on करेंगे तो जो loop function है loop function के हर एक cycle में हम इस state को change करते जाएगे तो millis function की जो previous value है वह beginning में 0 होगी और जैसे ही current value 1000 हो जाएगी हम 1000 को previous value की तरह store करेंगे और फिर दुबारा हम current value से उसको compare करेंगे इस तरह से हम loop function के हर एक cycle में 1000 millisecond के समय को हम detect कर सकते हैं और इस तरह से यह program run होता है तो इस program का संक्षिप्ट संसकरण पढ़ने के बाद आपको इस program को समझने में आसानी होगी और फिर उसके बाद आप जो example में डिया हुआ program है उसमें जो constants और variables हैं उन्हें लंबे नाम दिये गए हैं तो उसे समझने में आपको आसानी होगी तो इस experiment में हम यहीं रुकते हैं फिर में लेंगे अगली वीडियो में एक नए experiment के साथ पर फिर मीरा से जोड़ान nousड़र से जो हुआ जो जो फो इस इस.